हग्गय भहुष्वक्ता के पुस्तक अध्याए एक दारा राजा के दूसरे वर्ष के छट्व महिने के पहले दिन यहोवा का वच्चन हग्गय भहुष्वक्ता के द्वारा शालतियल के पुत्र जरुब बाविल के पास जो यहुदा का अधिपती था और यहो सादाक के पुत्र यहोशु महायजक के पास पहुँचा कि सिनाओ का यहोवा यो कहता है कि यह लोग तो कहते हैं कि यहोवा का भवन बनाने का समय नहीं आया है फिर यहोवा का यह वच्चन हगय भविश्वक्ता के द्वारा पहुचा कि क्या तुम्हारे लिए अपने चातवाले घरों में प्रहने का समय है जबकि यह भवन उजार पड़ा है और अब सिनाव का यहोवा यो कहता है कि अपनी अपनी चाल चरन पर ध्यान करों तुमने बहुत बोया परंतु थोड़ा काटा तुम खाते हो परंतु पेट नहीं भड़ता तुम पीते हो परंतु प्यास नहीं भूचती तुम कपड़े पहनते हो परंतु गर्माते नहीं और जो मजदूरी कमाता है, वह अपनी मजदूरी की कमाई को छेदवाली थैली में रखता है। सेनाओं का यहोवा तुमसे यो कहता है, कि अपने अपने चाल चलंग पर सोचो, पहाड पर चढ़ जाओ, और लकड़ी ले आओ, और इस भवन को बनाओ, और मैं उसको देख कर प्रसन होगा, और मेरी महिवा होगी। यहोवा का यही वचर है, तुमने बहुत उपच की आशा रखी, पर तु देखो धूड़ी ही है, फिर जब तुम उसे घर ले आए, तब मैंने उसको उड़ा दिया, और सेनाओं के यहोवा की यह वाले है, कि ऐसा क्यों हुआ, क्या यह नहीं, कि मेरा भवन तो जाड़ इसकारण आकाश से ओस किराना और पुत्वी में अन्न उपचाना दोनों बंद है, और मेरी आज्या से पुत्वी पर अकाल पड़ा, पुत्वी पर और पहाडों पर, और अन्न और नए दाकमधों और ताजे तेल पर, और जो कुछ भूमी से उबचता है, उस पर और पुत्र जरुपाद और यहो सादा के पुत्र यहोशु महायाज़त ने सब बचो हुए लोगों समेख अपने परमिश्वर की बात माली, और जो वचन उनके परमिश्वर यहोँ ने उनसे कहने के लिए हगय भवश्वक्ता को भेज दिया था, उसे उन्होंने मान लिया, औ अब लोगों ने यहोआ का भैमाना, तब यहोआ के दूत अगएने यहोआ से इहाग्या पाकर उन लोगों से कहा कि यहोआ की यहबानी है कि मैं तुम्हारे संख हूँ, फिर यहोआ ने शाल्तियल के पुत्र जरुपाविल को जो यहोदा का अधिपती था, और यहोसादा क पुत्र यहोशु महायाजक को और सब बच्चे हुए लोगों के मन को भार कर उत्साह से भर दिया कि वे आकर अपने परमिश्वर सिनाओं के यहवा के भवन को बराने में लग जाए। यहां दारा राजा के दूसरे वर्ष के छटों महिने की चौबीसवे दिन हुआ। हगय भववश्वक्ता के पुस्तक अध्याए एक। कि सिनाओं का यहवा यो कहता है। कि यह लोग तो कहते हैं कि यहवा का भवन बनाने का समय नहीं आया है। फिर यहवा का यहवचन हगाए।